Hello friends, welcome to the Ritu's kitchen. सर्दियों का मौसम है और इसमें सरसों का साग नहीं खाया तो फिर क्या खाया? चलो बनाएँगे सरसों का साग। ये मैंने आधा केजी सरसों के पत्ते और आधा केजी मूली के पत्ते ले लिए हैं। सरसों के पत्ते को अच्छी तरह से धो लिया है, ऐसे ही मैंने मूली के पत्तों को भी अच्छे से धो लिया है। कम से कम दो तीन बार इन पत्तों को धोएँ और फिर सर्दियों के मौसम में सरसों का साग खाना तो बनता है भाई। और ये देखिए, ये इस तरह से मैंने चॉप कर लिए हैं। सर्दियों के मौसम में सरसों का साग और मक्के की रोटी खाने का अपना अलग ही मज़ा है। 100 ग्राम मेथी 100 ग्राम बथुआ और 100 ग्राम पालक मैंने अच्छे से धो के और काट लिया है। ये देखिए, इस तरीके से मैंने चक्कू की सहायता से काट लिया है। आप हैंसिए से भी इसको काट सकते हैं। सारी सब्जियाँ मैंने इस तरीके से काट ली हैं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिए। ये मैंने एक बड़ा चम्मच बारीक कटा हुआ अदरक लिया है और दो से तीन या फिर चार हरी मिर्च मैंने चॉप कर ली हैं। एक गाजर ली है मैंने, उसे भी पतला पतला छोटा छोटा काट लिया है। अब हम एक मोटा बर्तन लेंगे, जो कि मैंने ये कढ़ाई ली है, ये काफ़ी मोटी है और इसमें मैंने एक गिलास पानी डाल दिया है। अब इसे हम गर्म होने के लिए छोड़ देंगे। ये देखिए हमारा पानी गर्म हो रहा है। अब इसमें हम आधा टेबल स्पून नमक डाल देंगे। इसे पानी में मिला देंगे। मैं ये सब्ज़ी कम मात्रा में बना रही हूँ, पर गाँव के लोग तो बहुत सारी मात्रा में ये सब्ज़ी को बनाते हैं। अब हम क्या करेंगे, इस पानी में सारी सब्जियों को थोड़े थोड़े करके डालते जाएँगे। और गाँव में क्या करते हैं, इस सब्ज़ी को बनाने के लिए पूरा पूरा दिन लग जाता है जब ये सब्ज़ी तैयार हो पाती है। हम कम मात्रा में बना रहे हैं, इसलिए ये सब्ज़ी जल्द ही तैयार हो जाएगी, पर थोड़ा समय तो लगता ही है सब्ज़ी को बनाने के लिए। अब मैंने इसमें सरसों के पत्ते और मूली के पत्ते डाल दिए हैं। अब इसमें हरी मिर्च डाल देंगे और अदरक जो चॉप किया था वो भी डाल देंगे और फिर इसमें गाजर के भी टुकड़े डाल देंगे। और इसके ऊपर जो सारी सब्जियाँ चॉप करके रखी थी वो सभी डाल देंगे। हमें इससे जितना भी तीखा करना है उसके लिए हम अदरक और हरी मिर्च से ही तीखा करेंगे, इसमें और कोई मसाला नहीं डालेंगे। इसमें दो तीन मसालों से ही ये सब्ज़ी बन जाती है। इसमें अदरक हरी मिर्च से ही तीखापन अच्छे से आ जाता है। अगर आपको ज़्यादा ही तीखा खाना है तो इसमें हरी मिर्च और अदरक की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। और अगर आप लहसुन प्याज खाते हो तो इसमें बीच में लहसुन की कलियाँ काट के डाल सकते हो। लेकिन मैं जब तड़का लगाऊँगी तब मैं लहसुन का यूज़ करूँगी।
अब हम इस सब्ज़ी को ढककर रख देंगे, पर इसको पूरा नहीं ढकेंगे। इसमें ऐसे मैंने कलछी को लगा दिया है और ऊपर से थाली ढक दी है। इसी तरह से आपको ढकना है। अब इसे हमने लो फ्लेम पे 10 मिनट पकाया है और इसको हम अच्छे से कलछी की सहायता से मिला देंगे। ये मेरी इंस्टाग्राम आईडी है, आप इसको फॉलो कर सकते हो। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अब हम पटेटो मैशर की सहायता से इसको मैश करेंगे। सब्जी को हमें अच्छे से मैश करना है। अगर आप चाहे तो इसे मिक्सी में भी घुमा सकते हो सब्जी को, वो अच्छे से पिस जाती है, लेकिन हम मिक्सी में नहीं पीसेंगे, इसे हाथ से ही मैश करेंगे। ये हाथ से भी अच्छे से मैश हो जाती है। अगर आपको sarson ka saag खाना पसंद है तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइए। sarson ka saag हम इस तरीके से चेक करेंगे। ये देखिए, इसकी कंसिस्टेंसी इस तरीके से होनी चाहिए कि ये हिलाने पर भी नहीं गिर रहा है। इसका मतलब हमारा sarson ka saag ready है। अब हम दो टेबल स्पून मकई का आटा लेंगे और इसमें पानी डाल के थोड़ा-थोड़ा इसको घोल लेंगे और इसमें लम्स नहीं पड़ने चाहिए, इस तरीके से घोलना है हमें। ये देखिए, इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी हो। अब हम इसे सरसों के साग में मिला देंगे। इससे क्या है, हमारी सब्जी में अच्छी बाइंडिंग आ जाएगी और टेस्ट भी इसका दुगना हो जाता है। मकई का आटा हमारे सब्जी को एक नया रूप देता है और अच्छा फ्लेवर देता है। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी और डालेंगे और इसे पाँच मिनट और पकाएँगे, जिससे कि जो हमने मकई का आटा डाला था वो अच्छे से पक जाए। अभी अच्छे से पक चुका है। अब ये तड़का लगाने के लिए हमारी सब्जी तैयार हो गई है। अब हम इसमें तड़का लगाएँगे। तड़का लगाने के लिए हमने एक पैन लिया है। अब इसमें हम शुद्ध देसी घी डालेंगे। आप चाहे बटर भी डाल सकते हो।
घी के गर्म हो जाने के बाद अब इसमें आधा टेबल स्पून जीरा डालेंगे और जैसे ही जीरा भुन जाए फिर हम इसमें पाँच से छः लाल मिर्च साबुत डाल देंगे और ये भी भुन जाए। फिर उसके बाद दो से तीन हरी मिर्च मैंने लंबी लंबी काट ली हैं, उन्हें भी भूनेंगे। और दो से तीन हरी मिर्च मैंने रफली चॉप कर ली थी, उन्हें भी इसमें डाल देंगे और उसे भी भुनेंगे। अब इसमें हम एक चम्मच चॉप किया हुआ अदरक भी डाल देंगे और उसे भी अच्छे से भून लेंगे। अब मैं सात से आठ कली लहसुन की लूँगी और उन्हें चॉप कर लिया है। अब इसमें मैंने डाल दिया है लहसुन। आप चाहे तो लहसुन की क्वांटिटी को बढ़ा सकते हैं, क्योंकि सरसों के साग में ज़्यादा लहसुन डलता है। हम कम खाते हैं इसलिए हमने कम डाला है। और ये मैंने दो बड़े प्याज लिए हैं, उसे भी चॉप कर लिया है और अच्छे से इन सभी को हम भून लेंगे।
अब ये हमारे लहसुन और प्याज गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। अब मैं इसमें दो बड़े टमाटर लिए हैं जो कि मैंने चॉप कर लिए हैं और इसमें डाल दिए हैं। इसे भी अच्छे से भून लूँगी। हमारे यहाँ टमाटर ज़रूर डाला जाता है सरसों के साग में। अगर आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन टमाटर से अच्छा टेस्ट आता है सब्ज़ी में।
अब हम इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और डाल देंगे। हम थोड़ा सा नमक पहले भी डाल चुके हैं और अब और डाल दिया है। आप जितना खाओ उतना ही टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हो। अब ये हमारा तड़का बनकर तैयार हो चुका है। अब हम इसमें सरसों का साग डाल देंगे और अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे। आप इस सरसों के साग को 10 दिन तक के लिए स्टोर करके भी फ्रिज में रख सकते हो। और मैंने ये सब्ज़ी पाँच से छः लोगों के बीच में बनाई है और आप चाहे तो ज़्यादा लोगों के लिए भी बना सकते हो।
अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और दो से तीन मिनट तक अच्छे से इसको पकाएँगे। अब ये हमारा साग पक करके अच्छे से तैयार हो गया है सर्व करने के लिए। अब मैं इसे गर्मा गर्म सर्व करूँगी मकई की रोटी के संग खाने के लिए। अगर आपको मकई की रोटी की रेसिपी चाहिए तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइए। अब हम इसे मक्खन की टिक्की, मकई की रोटी और लच्छेदार सलाद यानी कि लच्छेदार प्याज के साथ सर्व करेंगे। ये देखने में जितना सुंदर लग रहा है उतना ही खाने में टेस्टी भी लगेगा। आप खाइए और दूसरों को भी ज़रूर खिलाइए।